नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ान शरीफ की आप सभी को मुबारकबाद। रमज़ान का दूसरा अशरा, मग़फ़िरत का अशरा, हम सब पर रहमतों का साया लेकर आया है कि हम अपनी अपनी मग़फ़िरत की दुआएं मांगे, अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ करे। वहीं दूसरे अशरे के साथ साथ जिस तरह से आपने अक्सर देखा होगा, आप देखते आए कि रमज़ान के महीने में समाजी, सियासी और सरकारी Iftar पार्टियों का एक एहतमाम शुरू हो जाता है। सियासी पार्टियां, समाजी कारकुनान या बहुत सारे लोग इस तरह की पार्टियों का इनेकाद करते हैं, जिससे इनका मकसद हो सकता है यकीनन ये हो कि मिल्ली इत्तेहाद हो, समाजी इत्तेहाद हो और साथ ही साथ बैनुल मज़ाहिब हिंदुस्तान की दीगर मुख्तलिफ मज़ाहिब के बीच में इत्तेहाद और इत्तेफाक पैदा करना इनका मकसद हो सकता है। ऐसी एक party Santa cruise Hasanabad line में मशहूर और मारूफ शख्सियत इब्राहिम भाईजान की है, जो 18 सालों से Iftar पार्टियों का एहतमाम करते आ रहे हैं। उनकी Iftar पार्टियों का जो हम ख़ास तौर से यहाँ पर जिक्र करना चाहेंगे कि हसनाबाद लाइन सांता क्रूज वेस्ट में जो मार्केट बनी हुई है, जहाँ पर बेशुमार दुकानें हैं और पूरे बम्बई शहर से वहाँ पर दुकानों से लोग ख़रीदारी करने आते हैं, ईद की ख़रीदारी करने आते हैं, रमज़ान की ख़रीदारी करने आते हैं। उन मुसाफिरों के लिए, राहगीरों के लिए, रोज़दारों के लिए इब्राहिम भाईजान जो है पिछले 18 बरसों से Iftar पार्टियों का एहतमाम करते आ रहे हैं। जो भी आता है वहाँ पर राहगीर आता है, मुसाफिर आते हैं, रोज़दार आते हैं, ख़रीदार आते हैं, उनको ये वहाँ पर Iftar की दावत देते हैं, उन्हें इफ्तारी कराते हैं, उनका रोज़ा खुलवाते हैं और ये सवाब जारिया हासिल करते हैं। ऐसी एक party 11 रोज़े को हाजी गुलाम नबी इब्राहिम भाईजान ने मुनक़िद की थी, जो कि ये समझिए कि वहाँ पर इस शहर के मुअज़्ज़ज़ हज़रात ने शिरकत की, लीडरान भी थे, समाजी कारकुनान भी थे और साथ ही साथ जो है फिल्मी अदाकाराओं ने भी उसमें हिस्सा लिया और काफ़ी तादाद में उनकी party कांग्रेस party के, जाहिर सी बात है वो कांग्रेस party के महाराष्ट्र के नायब सदर है अक़लियती सेल के, तो उनके party के कारकुनान बहुत सारी तादाद में वहाँ मौजूद थे। एक तरह से समझिए कि VIP Iftar party थी जहाँ पर के मुअज़्ज़ज़ हज़रात ने शिरकत की। वहाँ पर इब्राहिम आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये आपको स्क्रीन पर देख रहे हैं आप Iftar इब्राहिम भाईजान ने उन मेहमानों का शाल पेश करके और गुलपोशी कर और टोपी पेश करके उनका इस्तकबाल किया। आप देख रहे हैं उसमें raza murad साहब भी है, ali khan साहब भी हैं, ranjeet भी है, भाई jagtap है, उसके बाद में बहुत सारे वज़रा है, मिनिस्टर है, हुसैन दलवाई साहब है।
ऐसे बहुत सारे लोगों ने शिरकत की और ये party Iftar party बहुत ही कामयाब party रही। तो आइए देखते हैं Iftar party की रिपोर्ट शाहीन पटेल और आमना सामने के वीडियोग्राफर राजन पिल्ले जी के साथ।
यही सही भाईचारे का संदेश जो भाईजान की तरफ से गया है, बम्बई में नहीं पूरे महाराष्ट्र में, हज कमेटी के सदर इस नाते से और एक इस एरिए के नहीं महाराष्ट्र के जो हमारे जिम्मेदार जितने भी दिग्गज नेता है उसमें से एक भाईजान का नाम है। और इस तरह से जो रोज़े रखने वाले रोज़दार, चाहे गरीब होगा, अमीर होगा, पुढारी होगा, नेता होगा या उद्योगपति होगा, सभी एक जगह आके सबों ने भाईजान के लिए दुआ भी की और हमारी उम्मीद भी है कि आगे भाईजान हमारे संगात हमारे सभागृह में आए, ताकि कल एक ऐसी एक आवाज़, ऐसी एक एकता, ऐसा एक भाईचारा महाराष्ट्र के लिए भी बहुत ज़रूरी है। मैं भाईजान को, उनके सारे साथियों को तहे दिल से मुबारकबाद देता हूँ कि इस तरह के प्रोग्रामों से एक अच्छा संदेश सारे स्टेट में, बम्बई सहित सब स्टेट में जाएगा और उसके लिए ये बहाना रहता है रोज़े का, लेकिन इसके संगात एक जो मोहब्बत, प्यार, खुलूस और लोगों के संगात अपनापन आता है, उसका एक अजीम प्रोग्राम हमारे भाईजान ने लिए। इसलिए मैं भाईजान को मेरी तरफ से, हमारी party की तरफ से, मैं उनका एक दोस्त ये नाते से तहे दिल से मुबारकबाद देता हूँ कि इस तरह के प्रोग्राम होना इस माहौल में बहुत ज़रूरी है और वो अच्छा प्रोग्राम भाईजान ने लिए। सभी नेता आए, सभी कांग्रेस के दिग्गज नेता होंगे या और कई पार्टियों के नेता, कई व्यापारी, कई यहाँ के जिम्मेदार आए और सबों ने एक संगात बैठ के आज भाईजान के लिए भी और हमारे महाराष्ट्र में अमन और शांति रहना चाहिए उसकी भी दुआएं करी। अभी।
भाईजान, एक सवाल ये कि Iftar party रखने का संदेश आखिर क्या रहता है, क्योंकि कई मजहब के लोग सभी जमा हो जाते हैं एक साथ, क्या संदेश क्या देना चाहते हैं?
देखिए, रमज़ान का महीना मुबारक महीना है। अल्लाह ताला रमज़ान के महीने में रहमतों के दरवाजे खोलता है और अल्लाह ताला जितने ही रोज़दार रोज़ा रखते हैं इनकी सभी की दुआओं को कबूल करता है। हम लोगों ने कांग्रेस party की तरफ से हर साल की तरह माइनॉरिटी डिपार्टमेंट की तरफ से रोज़ा अफ्तारी डिनर party इसलिए रखते हैं, सभी समाज के लोग आए इसमें और रोज़ा अफ्तारी हमारे साथ करें और अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करें। जिस तरीके से मुल्क में जो हालात चल रहे हैं उसके लिए ये दुआ करें कि अल्लाह ताला पूरे मुल्क में अमन और शांति रखे और भाईचारा कायम रहे और सेकुलरिज्म जो पालने वाले लोग हैं उनको ताकत मिले, कुव्वत मिले और हिंदुस्तान में सभी मसले के ऊपर जितने भी आवाम के लोग हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, वो गौर करें और आने वाले समय में एक जुट बन के अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करें कि हिंदुस्तान तरक्की की ओर जाए और आपस में भाईचारा रहे और सभी आए। जैसे हमारे अब्दुल सत्तार साहब, आमदार साहब, औरंगाबाद से इतनी ज़रूरी मीटिंग छोड़ के कलेक्टर की, माजी मिनिस्टर भी आप, इन्होंने इनका जो महाराष्ट्र राज्य में काम है, मैं समझता हूँ कि उनकी जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। उन्होंने इतना कीमती वक्त निकाल के आए, हौसला अफजाई की हम सब लोगों की, उसके लिए मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ।
एक सवाल ये है कि देश के हालात बिल्कुल ठीक नज़र नहीं आ रहे इस समय, जिस तरह से मोदी सरकार काम कर रही है, खासतौर से माइनॉरिटीज़ को लेकर सवाल खड़े होते रहे हैं, तो उनके लिए कोई दुआ की गई है कि वो मोदी जी से बचा जाए?
देखिए, माइनॉरिटी के लिए तो कांग्रेस party, राहुल गांधी जी, अशोक चौहान साहब महाराष्ट्र के अध्यक्ष और ऑल india अध्यक्ष राहुल गांधी जी, सोनिया गांधी जी माइनॉरिटी के लिए, माइनॉरिटीज़ के लिए पूरा बीड़ा उठाई है। और आपने भी देखा है कर्नाटक के अंदर जो उनकी हदगर्मियाँ चल रही थी, जो लोकशाही को राजशाही में बदल रहे थे, उसको राहुल गांधी जी ने और महाराष्ट्र और पूरे हिंदुस्तान के कांग्रेस नेताओं ने, कार्यकर्ताओं ने मुंह तोड़ जवाब दिया। राहुल गांधी जी ने और देवी गौड़ा जी ने सरकार बनाने में सक्षम रहे। जुडिशरी को जो उन्होंने चैलेंज किया था, जुडिशरी ने उनको उनकी जगह दिखाने का काम किया। और आगे आने वाले समय में मैं समझता हूँ अब्दुल सत्तार जैसे हमारे आमदार साहब है और भी जो दिग्गज नेता है अशोक चौहान साहब, राहुल गांधी साहब, मैं समझता हूँ 2019 के अंदर एक नया इनकलाब पूरे हिंदुस्तान में आएगा। इतनी उम्मीद करता हूँ, पूरी माइनॉरिटी से भी यही उम्मीद करता हूँ कि वो पूरी तरीके से कांग्रेस party के हाथों को, राहुल गांधी के हाथों को मजबूत करें।
भाई आप हाजियों के लिए भी बहुत कुछ कर रहे हो, तो इस बार मतलब क्या है, क्या फैसिलिटी, और पिछले साल से उनको क्या आगे इस बार फैसिलिटी, आप हमेशा।
देखिए, हाजियों के मुद्दे पे जो सब्सिडी का मसला था, जो न्यायालय ने 2021 में उसको केजुअली ख़त्म करने का ऑर्डर दिया था, मगर ये सरकार आई, हम उसमें काम कर रहे हैं। मेंबर सेंट्रल हज कमेटी के होने के नाते और हमने बार बार ऑब्जेक्शन उठाया है। मुख्तार अब्बास नकवी साहब को भी कहा है कि जो आप ये कर रहे हैं, जो सब्सिडी आप खलास कर रहे हैं 2018 में, गलत है, जो सुप्रीम का ऑर्डर उस मुताबिक आपको जाना चाहिए। मगर उन्होंने बोला कि नहीं, हम ख़त्म कर रहे हैं सब्सिडी। मैं बोला कि न्यायालय का ऑर्डर इसमें कंटेम हो सकता है। ये एक पॉइंट पे हमने मुद्दा उठाया। तलाक के मुद्दे पे तो कांग्रेस party ने बहुत ही विरोध किया है और जो हमारा मुस्लिम पर्सनल लॉ के अंदर भी तरह तरह की चीज़ों में डिस्टर्बेंस कर रहे हैं, उसके लिए भी कांग्रेस party पूरी ताकत से ऑब्जेक्शन लेने का काम कर रही है। और हज कमेटी ऑफ india की जहाँ तक बात है, तो हज कमेटी की सहूलतों के लिए, महाराष्ट्र स्टेट हज कमेटी की सहूलत के लिए, जैसे सभी लोगों ने मिलकर मुझे सत्तार साहब, अब्दुल सत्तार साहब ने, अशोक राव चौहान साहब ने, मानिक राव ठाकरे साहब ने, पृथ्वीराज चौहान साहब ने जो मुझे ओहदा दिया था, मैंने उसको पूरी तरीके से उस चीज़ को निभाया। और औरंगाबाद में हज हाउस कायम करने में MM शेख साहब, अब्दुल सत्तार साहब, मानिक राव ठाकरे साहब, अशोक चौहान साहब ने मिलकर हज हाउस कायम करने की बुनियाद पूरी तरीके से डाली और हज हाउस का कायम काम हो रहा है अभी फाइनल पे, जहाँ तक मैं समझता हूँ। और आगे भी उसके लिए लड़ाई शासन से लड़ी जा रही है जो फंड के बारे में मैं समझता हूँ। अब्दुल सत्तार साहब है, MM शेख साहब है, अशोक चौहान साहब है, हम सभी लोग हैं उसके लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं। और हाजियों के लिए जब भी कोई बात ऐसी होती तो हम वो पूरे मुद्दे को लेकर आगे बढ़ने का काम करते हैं, उनकी सहूलतों का ध्यान रखें। जी शुक्रिया।
है उसे तो बहुत सवाब मिलता है, नेक काम है। और अल्लाह ताला भी जो है आपकी नीयत को देखता है, आपकी नीयत को परखता है। हरकत में नीयत है और नीयत में बरकत है। तो मैं यही कहूँगा कि ऐसे Iftar पार्टियों का एहतमाम जो है हर शहर में, हर मोहल्ले में, हर गली में, हर कूचे में होना चाहिए।
ये जो Iftar party है, मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा इब्राहिम भाईजान को कि हर साल की तरह इस साल भी उन्होंने बड़े शानदार तरीके से रोज़ा Iftar की party रखा और तमाम लोगों को इस party में शामिल किया। कांग्रेस के बड़े लीडर थे, हर समाज के, हर party के लोग थे और हम लोग तो हमेशा आते हैं, जैसे कि raza murad जी, ranjeet साहब, मैं, हम तीनों बिल्कुल फिक्स हैं, हर इफ्तारी में इनके यहाँ पे आते हैं। और ये बहुत पाक महीना चल रहा है, हम सब लोग अपने मुल्क के लिए दुआ करते हैं और अपने लोगों के लिए करते हैं और इस मुल्क में जो परेशानियां चल रही है वो हल हो, उसके लिए दुआ करते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है और यहाँ से दुआएं होती है और बहुत नेक काम करते हैं इब्राहिम भाईजान। तो मैं इनके परिवार को, इनको सबको मुबारकबाद देना चाहूँगा। Thank you.
Ramzan के इस मुक़द्दस मौके पर भाईजान ने हम लोगों को बुलाया है। हम चाहते हैं कि पूरे मुंबई में बल्कि पूरे देश में गंगा जमनी संस्कृति हमारी और ज़्यादा मजबूत।
अहमदनगर जिला हज कमेटी के चेयरमैन हाजी इरफान साहब ये भी यहाँ पर आए हुए हैं, मैं उनका भी इस्तकबाल करता हूँ। हाजी इरफान साहब। देखिए, स्टेज के डावी बाजू, स्टेज के डावी ओर नमाज का इंतजाम किया जा रहा है। बराए करम मुंतज़मीन ने फौरन वहां से तमाम टेबल वगैरह हटा देना। स्टेज के डावी बाजू से नमाज का इंतजाम किया जा रहा है, बराए करम मुंतज़मीन।